तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 42 में हमसे क्या पूछा गया है। Two person do the same amount of work, the first person does it in 10 second and the second in 20 second. Find the ratio of the power used by the first person to that by the second person. तो यहाँ पे दो पर्सन है, सेम अमाउंट का यहाँ पे क्या करते हैं, वर्क करते हैं। जो यहाँ पे फर्स्ट पर्सन है वो यहाँ पे 10 सेकंड में कर देता है और दूसरा पर्सन यहाँ पे 20 सेकंड में करता है। तो हमें यहाँ पे दोनों पर्सन का रेशियो निकालना है पावर में। तो करते हैं यहाँ पे सॉल्व और देखते हैं हम यहाँ पे कैसे कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे पावर का फॉर्मूला पता होना चाहिए। पावर का फॉर्मूला हमारे यहाँ पे क्या होता है, work done upon time taken होता है। तो दोनों के लिए हमें यहाँ पे टाइम गिवन है और वर्क डन यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सेम अमाउंट का यहाँ पे वर्क कर रहे हैं। तो डब्ल्यू तो मैं यहाँ पे एज इट इज लूंगा, बट जो यहाँ पे टाइम होगा वो यहाँ पे क्या होगा, डिफरेंट होगा। तो दो परसेंट के लिए मैं यहाँ पे ए एंड बी का यूज करूंगा। तो power of A and power of B, तो यहाँ पे हो जाएगा P A and P B हो जाएगा। तो पी ए हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा, डब्ल्यू अपॉन टाइम। तो टाइम हमारे यहाँ पे फर्स्ट पर्सन के लिए कितना लग रहा है, 10 सेकंड का, एंड सेकंड पर्सन के लिए हमारे यहाँ पे 20 सेकंड का लग रहा है। तो डब्ल्यू से डब्ल्यू कैंसिल आउट, तो अब बचा हमारे यहाँ पे कितना, 20 अपॉन टेन, क्योंकि जो यहाँ पे 20 वो हमारे यहाँ पे सबसे ऊपर पहुंच जाएगा एंड नीचे हमारा आ जाएगा 10। तो डिवाइड करने पे ये हमारा कितना आ जाएगा, टू अपॉन वन। तो दोनों का जो हमारा यहाँ पे रेशियो है वो हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू रेशियो वन, या कह सकते हैं टू अपॉन वन आएगा। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।